विवेक की मां रंभा ने उसके लिए मिताली को पसंद किया था, इसलिए विवेक को मिताली पसंद ना होते हुए भी शादी करनी पड़ी। वह तो आयशा से प्यार करता था, मगर कहते हैं ना कि जोड़ियां तो ऊपर वाला बनाकर भेजता है। विवेक, अब मिताली इस घर की बहू है, उसे इस घर के बारे में सब कुछ पता होना चाहिए, इसलिए उसका सबसे परिचय करा दो। विवेक मन ही मन बड़बड़ाया।
परिचय करा दूं? आखिर किससे कराऊं? अपनी भैंसों से? चलो करा ही देता हूं, ये भी खुश हो जाएगी। देखो मिताली, हम घर में तीन ही लोग हैं, मैं, माँ और तुम। बाकी हमारी सात भैंसें हैं जिनकी देखभाल मैं करता हूँ। उनका दूध निकालकर हम बाजार में बेचते हैं।
अच्छा, आ, हमारे घर पर भी भैंस हैं, गंगा, जमुना, चमेली, बरखा।
अरे अरे बस करो, ये भैंस के नाम बता रही हो या अपनी बहनों के?
क्या आपको नहीं पता? मैं अपने माँ बाप की इकलौती बेटी हूँ, तो बहन कैसे होंगी? क्या आपकी भैंसों के नाम नहीं है? बिना नाम के वो कैसे सुनती हैं?
लगता है ये तो सचमुच मुझे पागल लड़की मिल गई। भैंस का जिक्र क्या किया, इसने तो भैंस चालीसा ही गाना शुरू कर दिया। हे भगवान, क्या यही लड़की मिली थी आपको मेरी पत्नी बनाने के लिए?
आ, कुछ कहा जी?
अरे नहीं नहीं नहीं, आ, बस यही कह रहा था कि तुम भैंसों को कितनी अच्छी तरह समझती हो। आ, चलो अंदर चलते हैं।
मिताली अंदर गई तो रंभा ने कहा, बहू अब ये घर तुम्हारा है, कल सुबह से चूल्हा चौका संभाल लेना।
ठीक है माँ जी, मैं सब संभाल लूंगी।
अगले दिन मिताली सुबह पांच बजे उठ गई। उठकर उसने बाल्टी उठाई और बाहर की तरफ चल दी। विवेक ने उसकी आहट सुनी तो उसकी आंख खुल गई। उसे बाहर जाते देख विवेक चिल्लाया,
मिताली, ये इतनी सुबह बाल्टी उठाकर कहाँ जा रही हो?
आप सो जाओ, मैं भैंसों का दूध निकाल कर लाती हूँ।
अरे पागल हो क्या, तुम दूध निकालोगी? इस घर की बहू दूध निकालेगी?
क्यों, हम नहीं कर सकते? हम तो अपने घर में खुद ही कर लेते थे। दूध निकालना, गोबर उठाना, भैंसों का नहलाना, चारा खिलाना, भला इसमें कौन बड़ी बात है? इतना काम तो हम चुटकियों में निपटा लेंगे।
विवेक गुस्से में रंभा के पास गया और बोला,
माँ, ये कैसी लड़की चुनी है आपने मेरे लिए? इसके पास भैंसों के अलावा कोई बात ही नहीं है। सुबह पांच बजे दूध निकालने चल पड़ी, मुझसे कहती है सो जाओ। अब भला ये दूध निकालेगी? कोई देखेगा तो क्या कहेगा?
विवेक, ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है, कोई कुछ नहीं कहेगा। कुछ दिनों बाद विवेक ने कहा,
मिताली, मैं किसी काम से शहर जा रहा हूं, हो सकता है आने में शाम हो जाए।
कहते हैं ना कि होनी बलवान होती है, अपनी तरफ खींच ही लेती है। विवेक शहर जा रहा था। रास्ते में उसका एक कार से एक्सीडेंट हो गया और उसके सिर में भयंकर चोट लगी।
कुछ भले लोगों ने उसे अस्पताल पहुंचाकर रंभा को विवेक के फोन से उसके एक्सीडेंट के बारे में बताया। रंभा मिताली को लेकर अस्पताल पहुंची और परेशान होते हुए बोली, हे भगवान, ये क्या हो गया? मेरे बच्चे को बचा लो डॉक्टर साहब, मेरा एक ही बेटा है, अगर इसे कुछ हो गया तो मैं कैसे जीऊंगी?
माताजी, हम पूरी कोशिश कर रहे हैं। सिर में भारी चोट है, सिर में खून जम गया है, ऑपरेशन करना पड़ेगा। अभी आप एक लाख रुपए जमा कर दीजिए। बहुत कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन है। समय से अगर ऑपरेशन नहीं हुआ तो इनकी जान जा सकती है।
मिताली रोते हुए बोली,
ये सब क्या हो गया माँ जी? आप जल्दी से पैसे जमा करके इनकी जान बचा लीजिए माँ जी।
रंभा ने पैसे जमा कर दिए, ऑपरेशन भी हो गया, लेकिन ऑपरेशन के बाद पता चला कि विवेक की आंखों की रोशनी चली गई है। किसी की दी हुई आंखें लगाने से रोशनी आ सकती है, मगर उसमें करीब सात लाख का खर्च आएगा। मिताली की आंखों में आंसू भरे हुए थे। वह जानती थी कि सात लाख रुपए जुटाना आसान काम नहीं है, मगर वह विवेक को दिलासा देती हुई बोली,
चलो घर चलते हैं, मैं आपको कभी आपकी आंखों की कमी महसूस नहीं होने दूंगी। मैं आपकी आंखें बनूंगी।
विवेक गुस्से में बोला,
चली जाओ यहां से। मेरी जिंदगी में तो तभी अंधेरा हो गया था जब तुम मेरी जिंदगी में आई थी।
विवेक शांत हो जाओ, इसमें इसका क्या कसूर, ये सब किस्मत का लेखा जोखा है। वक्त गुजरता गया, घर में पैसे की किल्लत होने लगी। दूध के पैसे से भैंसों के चारे का ही काम चल पाता था। घर का खर्चा अलग से, ऊपर की कोई आमदनी नहीं रही। घर का इकलौता कमाने वाला जिंदगी भर के लिए आंखों से अपाहिज हो गया था। पैसों की तंगी के कारण भैंस बेचने की नौबत आ गई।
माँ जी, कोई ज़रूरत नहीं है भैंस बेचने की। आपका बेटा बेबस है तो क्या हुआ, मैं हूं ना, सब संभाल लूंगी।
मिताली को लगा कि उनका दूध बाजार में सस्ते में जाता है, जिस वजह से उनका नुकसान हो रहा है। मिताली ने सोचा,
क्यों ना मैं इस दूध को ना बेचकर इसका घी बनाऊं और उसे बाजार में बेचूं, तो अच्छा खासा मुनाफा हो जाएगा।
मिताली ने दूध की दही जमा कर उसे मथकर घी बनाना शुरू किया। जब वह घी पकाती तो उसकी खुशबू पड़ोसियों के घर तक भी पहुंच जाती। पड़ोस की एक औरत ने पूछा, क्या बात है रंभा, आजकल तुम्हारे घर से घी की बड़ी अच्छी खुशबू आती है। हाँ बहन, बहू घर में ही बेचने के लिए शुद्ध घी बनाने लगी है, अगर चाहिए तो खरीद लेना, सस्ते में मिल जाएगा। हाँ। कुछ औरतों ने घी खरीदा और इस्तेमाल करके मिताली से कहा,
बहुत बढ़िया घी बनाया है बहू, भला आज के समय में इतना शुद्ध घी कहाँ मिलता है। काकी, आपको जितना घी चाहिए यहाँ से खरीद लिया करो। बाजार में सात सौ रुपए किलो है, मगर मैं केवल पाँच सौ में दे दूंगी।
इतना शुद्ध घी पड़ोसियों ने अपने लिए तो खरीदा ही, बल्कि अपने रिश्तेदारों के लिए भी खरीद कर भेजने लगे। मिताली को अपनी मेहनत रंग लाती हुई दिखाई दी। धीरे धीरे गांव के बाहर के लोग भी उससे घी खरीदने आने लगे। वह बेचारी पूरा दिन घी मथकर निकालने में थक जाती थी, इसलिए अब वह मशीन से घी निकालने लगी। अब उनके गरीबी के दिन दूर होने लगे। विवेक की सोच भी मिताली के लिए बदलने लगी। एक दिन पड़ोस के गांव का एक आदमी महेश उनके घर आया। उसकी शहर में किराने की एक बहुत बड़ी दुकान थी। वह अपना सामान थोक के भाव में बेचता था।
सुना है आपके यहाँ शुद्ध घी बनता है?
हाँ, अब बनता तो है। कहिए क्या काम है?
मेरी थोक के भाव की किराने की दुकान है। मैं चाहता हूँ कि आप एक एक किलो के पैक बनाकर अपना घी मुझे बेच दें। मैं आपको गांव में बेचने वाले दामों से एक पैकेट पर दो सौ रुपये ज़्यादा दूंगा।
ये सुनकर मिताली बहुत खुश हुई। उसने महेश को घी बेचना शुरू कर दिया। दो साल बाद,
सुनिए, अस्पताल से फोन आया है, आज हम अस्पताल जा रहे हैं।
मगर किस लिए?
किसी ने अपनी आंखें दान की हैं, हमें जल्दी से चलकर आपकी आंखों का ऑपरेशन कराना होगा।
मगर इतना पैसा?
पैसे की चिंता मत करो, मैं हूं ना।
मिताली ने घी से कमाए हुए पैसों से विवेक की आंखों का ऑपरेशन करा दिया और उसकी आंखों की रोशनी वापस आ गई।
मुझे माफ कर देना मिताली, मैं तुम्हें हमेशा पागल समझता रहा, मगर तुम्हारी समझदारी ने मेरी आंखों की रोशनी वापस लौटा दी। अगर तुम न होती तो मैं ये दुनिया कभी नहीं देख पाता।
आप मेरे सब कुछ हैं, बस आप ठीक रहें।
तुम्हारे जैसी बहू भगवान सबको दे। तुमने घी बेच बेच कर मेरे बेटे की आंखों की रोशनी वापस ला दी।
अब मैं ठीक हो गया हूं। अब मैं तुम्हें कुछ नहीं करने दूंगा। मैं आज से घर के सारे काम करूंगा। तुम अब कुछ नहीं करोगी।
मैं घी का काम कैसे छोड़ सकती हूँ? इसकी वजह से ही तो आज आप मुझे देख पा रहे हैं। आपको तो अब और भैंस खरीद लेनी चाहिए, फिर आप उनके खिलाने पिलाने का ध्यान रखना और मैं घी बनाकर सप्लाई किया करूंगी।
मिताली फिर से घी बनाने में जुट गई और विवेक अपनी भैंसों की देखभाल में। और फिर उनकी सफलता अपने आप में मेहनत का एक उदाहरण बन गई।
एक दिन सुषमा की कार लड़कियों के कॉलेज के सामने से गुजरती है तो वह अपनी बेटी रिया को एक लड़के के साथ देख लेती है। वह लड़का कौन था रिया, और तेरा उससे क्या रिश्ता है?
कौन लड़का माँ?
वही जिसके साथ तू कॉलेज के बाहर खड़ी बातें कर रही थी।
अरे वो वो तो मेरा दोस्त अमन है, मेरे साथ ही पढ़ता है।
लड़के के दोस्त होने की बात सुनकर सुषमा तो जैसे आपे से बाहर ही हो जाती है। वह रिया को डांटते हुए कहती है, लड़के और लड़की की दोस्ती अच्छी नहीं होती। आज के बाद कभी किसी लड़के के साथ दिखाई दी तो समझ लेना तेरा कॉलेज जाना बंद। हाँ। सुषमा पुराने विचारों की महिला थी और इसीलिए उसे लड़कियों की आज़ादी पसंद नहीं थी। उसकी नज़र में लड़कियों को नियम और मर्यादा में बंद कर रहना ज़रूरी था। इसीलिए वह रिया के साथ कुछ ज़्यादा ही सख्त रवैया अपनाती थी, जो रिया को बिल्कुल भी पसंद ना आता था।
हाँ, लड़कियों को यह नहीं करना चाहिए, लड़कियों को वह नहीं करना चाहिए, जैसे लड़कियों की तो अपनी जिंदगी है ही नहीं। क्या हुआ ननद जी, माँ की बातों का बुरा ना माना करो। पर मेरी माँ तो मुझसे ऐसे पेश आती है जैसे मैं उसकी सगी बेटी ना होकर सौतेली बेटी हूँ। माँ मुझसे बिल्कुल प्यार नहीं करती भाभी। पर तेरी भाभी तो तुझसे बहुत प्यार करती है ना?
भाभी की यह बात सुनकर रिया की रोनी सूरत पर खुशी की चमक आ जाती है और वह कहती है,
भाभी आप तो मुझे माँ से भी प्यारी हैं, एक आप ही तो हैं जो मेरे मन को समझती हैं।
एक दिन रिया जीन्स टॉप पहनकर कॉलेज जाने लगती है तो सुषमा उसे टोकते हुए कहती है, रिया ये क्या पहना है तूने?
कपड़े हैं माँ।
छी छी, तू इन्हें कपड़े कहती है? चल अब भी के अभी बदल और सादा सलवार सूट पहनकर कॉलेज जा।
पर इन कपड़ों में क्या कमी है माँ जी? देखो तो हमारी रिया कैसी सुंदर लग रही है।
बात तो बहुत ठीक कह रही है सुषमा।
आप चुप करो जी। हाँ, आप नहीं जानते, लड़की को जितनी छूट दो उतनी बिगड़ती है वो।
माँ ठीक ही तो कह रही हैं।
आप पढ़े लिखे होकर भी ऐसे विचार क्यों रखते हो आशीष? जब लड़के अपनी पसंद से ओढ़ पहन सकते हैं तो लड़कियां क्यों नहीं?
बहू ज्यादा जबान मत चला, जा जाकर अपना काम देख। ना पसंद का पहनना, ना पसंद का खाना। एक दिन रिया कॉलेज से घर आती है तो पूजा रसोई में गाजर का हलवा बना रही होती है। गाजर के हलवे की महक आते ही रिया रसोई में खिंची चली आती है और पूछती है,
भाभी गाजर का हलवा बनाया है ना? हाँ बनाया है ना, खाओगी? बहुत सारा हलवा खाऊंगी भाभी, क्योंकि गाजर का हलवा तो मेरी फेवरेट डिश है।
पूजा रिया को गाजर का हलवा देती है।
तो वह बस खाती ही जाती है और कहती जाती है,
भाभी बहुत अच्छा हलवा बना है, बस थोड़ा और दे दो ना प्लीज। तुझे जितना खाना है खा ले, मैंने बहुत सारा हलवा बनाया है।
पर इससे पहले कि पूजा रिया को और हलवा दे पाती है, सुषमा वहां आ जाती है और कहती है, हाँ भाभी थोड़ा हलवा और दे दो। बिल्कुल नहीं मिलेगा।
आप ये क्या कह रही है माँ जी, क्या अब खाने पर भी बैन लगेगा?
लड़की जात है, ज्यादा ठूस ठूस कर खाएगी तो मोटी हो जाएगी, फिर कौन लेगा इसका रिश्ता। सुषमा का ऐसा बेतुका तर्क सुनकर रिया और पूजा दोनों भौचक्की रह जाती हैं और रिया वो तो रोने लगती है और कहती है,
देख लिया भाभी, अब क्या कहोगी, क्या मन भरकर खाना भी गुनाह है? <laughs> बिल्कुल भी गुनाह नहीं है मेरी लाडली ननद, तू मेरे साथ मेरे कमरे में आ, वहां दोनों ननद भाभी जी भर कर हलवा खाएंगे। पर मैं अब नहीं खाऊंगी भाभी। ठीक है, तो मैं भी नहीं खाऊंगी। ऐसा मत कहो भाभी, मैं आपको नाराज नहीं कर सकती। चलो।
कुछ दिन बाद सुषमा अपने परिवार के साथ एक शादी समारोह में जाती है। शादी में डीजे बज रहा होता है और उसकी धुन पर कई लड़कियां मस्ती में नाच रही होती हैं। उन लड़कियों को नाचते देख रिया को बहुत अच्छा लगता है, साथ ही उसका मन भी नाचने का कर जाता है। माँ के डर से रिया काफी देर सोचती रहती है, मगर फिर खुद पर कंट्रोल नहीं कर पाती तो उन लड़कियों के साथ नाचने लगती है। फिर क्या था, जैसे ही सुषमा की नजर उस पर पड़ती है, सुषमा का पारा तो सातवें आसमान पर चढ़ जाता है। वह रिया का हाथ पकड़कर लाती है और उसके गाल पर एक तमाचा जड़ते हुए कहती है, क्यों री, उठाकर बंदरिया की तरह उछलने कूदने लगी, यह सभ्य लड़कियों का काम है क्या?
सुषमा, ब्याह शादी में तो बहू बेटियां नाचती ही हैं, फिर इसमें असभ्य जैसी क्या बात हुई?
शादी में तो लड़कियों का डांस करना शोभा देता है माँ जी। माँ को तो मुझसे दुश्मनी है भाभी, मैं कुछ भी करूं वही गलत है।
चुप कर, वरना और पिटेगी। यह सुनकर सभी चुप हो जाते हैं और इसी तरह समय बीतता जाता है। एक दिन रिया रोते हुए अपनी भाभी के पास आती है और घबराते हुए कहती है,
भाभी मुझसे बहुत बड़ी भूल हो गई है, मुझे मुझे बचा लो भाभी। पर पर बात तो बता रिया, आखिर हुआ क्या है? तू तू इतनी डरी हुई क्यों है? अ, भाभी मैं मैं प्रेग्नेंट हूँ।
यह सुनकर तो पूजा के पैरों तले से जैसे जमीन ही खिसक जाती है। उसके मन में तो आता है कि वह रिया को खींचकर तमाचा मारे, मगर वह दिल से मजबूर थी, अपनी ननद से बहुत प्यार जो करती थी, इसीलिए धीरज धरकर पूछती है,
रिया, काम तो तुमने घोर बेइज्जती वाला किया है, पर यह तो बताओ कि ये सब हुआ कैसे? देख, सच सच बताएगी ना तो मैं कुछ कर पाऊंगी। हाँ भाभी, मैं और वैभव आपस में बहुत प्यार करते हैं, बस अनजाने में हमसे भूल हो गई। पर यह वैभव है कौन? अपने शहर के सबसे अमीर आदमी जगन्नाथ सेठ का इकलौता बेटा है भाभी। क्या उसके घर वाले इस बारे में जानते हैं? नहीं भाभी, अब तो आपको ही कुछ करना पड़ेगा, क्योंकि वह भी अपने परिवार वालों से बात करने में डर रहा है।
यह सुनकर पूजा अपनी ननद को समझाते हुए कहती है,
रिया, माँ जी की इतनी सख्ती के बावजूद तुमने इतना बड़ा कांड कर दिया। अरे अगर माँ जी को पता चल गया ना तो वह तेरी जान ले लेंगी। इससे पहले मैं अपनी जान दे दूंगी भाभी। चुप कर, मरने की बात मत कर, धीरज रख, मैं मैं सब ठीक कर दूंगी।
पूजा समझदारी से काम लेती है। वह पहले वैभव से मिलकर उसके मन की पूछती है।
सुनो वैभव, काम तो तुम दोनों ने बेइज्जती वाला किया है, पर अब इसका एक ही उपाय है, तुम दोनों की शादी करा दी जाए।
भाभी, हम दोनों तो शादी करने को तैयार हैं, बस हमारे घर वाले मान जाएं।
समाज में मुंह दिखाना है तो वह भी करना पड़ेगा।
यह सुनकर पूजा वैभव के माता-पिता को सारी सच्चाई बताकर वैभव और रिया की शादी के लिए मनाती है। वैभव के माता-पिता अच्छे विचारों वाले लोग थे, इसीलिए पूजा की बात को मान जाते हैं।
बेटे, तुम्हारी बातें और संस्कार देखकर हम तुम्हारी ननद के चरित्र पर कोई सवाल नहीं उठाते।
बेटी, भाभी हो तो तेरे जैसी, तुम तो अपनी ननद से उसकी माँ से भी ज्यादा प्यार करती हो, फिर हम इस शादी के लिए मना कैसे कर सकते हैं? बच्चों से जो भूल हो गई उसे सुधारेंगे नहीं तो बेइज्जती वाली बात हो जाएगी।
वैभव के माता-पिता को मनाने के बाद पूजा अपने सास ससुर को इस रिश्ते के लिए मनाती है। फिर दोनों परिवारों की राजी से रिया और वैभव की शादी बड़ी ही धूमधाम से होती है। मगर जब सुषमा को असली बात का पता चलता है तो उसे रिया पर बहुत रंज आता है। मेरी इतनी सख्ती के बावजूद रिया ने ऐसा काम कर कैसे दिया बहू?
बस इसलिए माँ जी, क्योंकि बेटी को सख्ती से संस्कार देने के बजाय आपने उसे प्यार से सही गलत की समझ नहीं दी। बेटी को सहेली बनाकर सही गलत का ज्ञान देती तो शायद ऐसा कभी ना होता।
यह सुनकर सुषमा को यह समझते देर नहीं लगती कि बेटियों को सख्ती से नहीं बल्कि प्यार से संस्कार दिए जा सकते हैं। फिर उसी दिन से उसका नजरिया हमेशा के लिए बदल जाता है।